आज मैं बनाऊँगी fruit jelly cake. Fruit jelly cake बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ फ्रूट ले लिए हैं। केला है, सेब है, संतरा है और अंगूर है। और जेली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पैकेट वाला जेली का इस्तेमाल किया है, जिसका फ्लेवर है रास्पबेरी। इसका आज मैं fruit jelly cake बनाऊँगी। अब जितने भी फल है उसको अपने मन चाहा शेप में कट कर लेंगे। मैं अंगूर को दो दो भाग कर रही हूँ। इस तरह से कट कर लेंगे। केला को भी राउंड शेप में काट रही हूँ, ऐसे काट लेंगे केला को। और सेब को लंबाई में काट करके ले लेंगे। संतरा को भी छिलका निकाल करके ले लेंगे। देख सकते हैं मेरी फल की कटिंग हो गई है। अब गैस पे एक सॉसपेन चढ़ाएँगे और उसके अंदर पाँच सौ एम एल पानी डालेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और पानी उबलने देंगे। जब तक पानी उबल रहा है तब तक पैकेट में जो मिक्सचर है उसे खोल करके एक बाउल में मिक्स करके रख लेंगे। देख सकते हैं पैकेट के अंदर दो तरह का मिक्सचर दिया हुआ है, एक फ्लेवर है और एक जेली बनाने वाला पाउडर है। तो दोनों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने दोनों को खोल करके एक बाउल में निकाल लिया और इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसमें कोई भी गुठली नहीं रहना चाहिए, सबको अच्छे से पाउडर जैसा कर लेंगे। पानी उबल गया, अब इसके अंदर जेली पाउडर को डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। और इसमें एक उबाल आने देंगे, बहुत जल्दी ही उबाल आ जाएगा क्योंकि पानी गर्म है, उबलता हुआ पानी है, बस एक मिनट के अंदर अंदर ही उबलने लगेगा। अब ये उबलने लगा है, गैस को ऑफ करेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे एक मिनट के लिए। जेली केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे केक का मोल्ड लिया हुआ है, जिसमें हम केक बनाते हैं। उसमें लगभग दो कलछी डालेंगे इसके अंदर और इसमें अपने मन चाहा शेप में फ्रूट को सेट करेंगे। आप देख सकते हैं मैं बीच में केला लगा रही हूँ और इसके किनारे किनारे से सबसे पहले मैं अंगूर को सेट करूँगी, उसके बाद में और सब फल को मैं सेट करूँगी। आप देख सकते हैं इस तरह से मैं सेट कर रही हूँ। इस तरह से मैं सेट कर रही हूँ। आप देख सकते हैं नीचे में पूरा एक लेयर फल को मैंने सेट कर दिया है और उसके ऊपर से मैं दो कलछी जेली सिरप डाल रही हूँ। उसके बाद मैं फिर और फल को सेट करूँगी। आप अपने मन चाहा शेप में सेट कर सकते हैं। मैं इस तरह से सेट कर रही हूँ। सबको ऐसे लगा लेंगे फल को। और फल सेट करने का काम हम जल्दी जल्दी करेंगे ताकि जो हम जेली उबाल के रखे हैं वो सॉसपेन में ही सेट ना हो जाए, इसीलिए थोड़ा तेज़ी से हाथ चलाएंगे फल को सेट करने में। और एक लेयर डालते जाएंगे और ऊपर से दो दो कलछी सिरप डालते जाएंगे जेली वाला।
फल की क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इतना फल डाला जाए, आप कम भी डाल सकते हैं। तो मेरी सारी फल की लेयर जो है वो लग गई है और ऊपर से जितने बचे हुए सिरप है जेली वाला वो मैंने डाल दिया है और इसे मैं अब फ्रिज में रख दूँगी लगभग दो से तीन घंटे के लिए, इसे सेट होने के लिए। लगभग तीन घंटा हो गया है, अब इसे ओपन करेंगे। देख सकते हैं चाकू की सहायता से मैं किनारे को रिमूव कर रही हूँ। इसमें थोड़ी थोड़ी दूर पे टूथपिक को लगा देंगे ताकि जब हम इसको उलट करके निकालें तो टेढ़ा मेढ़ा ना निकले, एकदम बराबर निकले जेली हमारा, टूटे नहीं। जेली तो एकदम सॉफ्ट होता है, इसीलिए इसे सावधानी से निकालेंगे। अब एक प्लेट को ऊपर से ढक करके एकदम जल्दी से पलटेंगे इस तरह से, और ऊपर से दो चार बार टैप कर देंगे ताकि जो हमारा जेली केक है वो आराम से प्लेट के अंदर आ जाए। वाह, कितनी अच्छी बनी हमारी जेली केक, देख सकते हैं। देखने में खूबसूरत और खाने में टेस्टी और हेल्दी भी। तो ज़रूर बनाइए एक बार इस जेली केक को। अगले रेसिपी के साथ मिलती हूँ। बाय।